दो मंत्र थे बाबा साब की जिन्दगी के संघर्ष और सेवा और हमारे उपर ये दोनों लागों होते हैं जब अपनी सत्तर में से सड़सट सीट आई थी तो मैंने सोचा था चलो अब संघर्ष पूरा हुआ अब सेवा करेंगे लेकिन इनों ने जो तंग करा हम लोगों को काम नहीं करने दिया इतने अडचन अड़ाई इतने एक के बाद एक कानून लेके आ रहे हैं ये भी पावर हमारी ये भी पावर हमारी केजरिवाल की कोई पावर नहीं है कि बिना पावर के भी हमने इतना काम कर दी तो तब मेरे को अग लगने लगा कि आम आदमी पार्टी तो पैदा ही संघर्ष के लिए हुई है जो जो आम आदमी पार्टी में आए वो ये सोच लेवाई ये काटों का ताज है हम पैदा ही हमारा पूरा जीवन ही संघर्ष है संघर्ष में ही जीना है अपने को जैसे बाबा साब अंबेदकर का पूरा जीवन ही संघर्ष था हमें भी संघर्ष में ही जीना है आज भी ये मतलब कभी ये काम रोकेंगे कभी वो काम रोकेंगे अफसर तुमको रिपोर्ट नहीं करेंगे ये नहीं करेंगे वो काम नहीं करने देना है लोगों को और हमने भी ठान लिया काम तो करके रहीं जब हम सड़कते थे तभी काम करवा लेते थे इंग लोगों से अब तो हम अंदर आगया तो एक तो संघर्ष से घबराना नहीं है संघर्ष हमारे जीवन का सबसे बड़ा आज आपके तीन चार नेता जेल के अंदर हैं आज अगर वो जुक जाएं अगर वो इनकी बात मान लें अगर वो आज बीजेपी में चले जाएं दो दिन के अंदर भाहर आ जाएंगे मनीज सिसोदिया को दुख देखो उनकी वाइफ कितनी बिमार है कितनी जाधा बिमार है उनका बेटा कैनेडा में है उनके घर में उनकी ख्यार रखने वाला कोई है लेकिन फिर भी दस महीने हो गए जेल में उनको आज अगर मनीज सिसोदिया बीजेपी के साथ हाथ मिला लें अपना अच्छी जिन्दगी जिएंगे लेकिन नहीं बाबा साथ उम्बेट करके उर्भगर सिंग के चेले हैं मर जाएंगे कट जाएंगे लेकिन चुकेगे नहीं देश के लिए लडने के लिए आए हैं देश के लिए अपने असूरों से कभी समझवाता नहीं होगा